हेलो,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
सब लोग को दिख रहा है?
Yes sir. Yes sir.
Sir.
नहीं सर।
ओके, तो देखिए विन
आवाज नहीं आ रहा था सर।
विंडोज़ 10 जो है, जैसे आप लोग को बताया गया है या सिलेबस में आप लोग का दिया गया है कि Windows Operating System कैसे इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो अभी लेटेस्ट में विंडोज़ 10 चल रहा है, तो हम लोग विंडोज़ 10 का इंस्टॉलेशन कैसे होता है वो आप लोग को दिखा रहे हैं, ठीक है। तो विंडोज़ 10 जो पीसी है उसका लुक ये है। आप जब विंडोज़ सिस्टम खोलोगे तो इस तरह का वो दिखेगा, ठीक है। तो आपका विंडोज़ 10 करने के लिए आपको ये लाइसेंस सॉफ्टवेयर है, इसको ख़रीदना होगा, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के यहाँ से ख़रीदना होगा या उसका लाइसेंस वो आपको देता है, ठीक है। तो उसका जब Windows Office, Windows Operating System आप खोले, खोलोगे माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। वो डाउनलोड जो होगा वो आईएसओ इमेज में होगा, ठीक है। एक इमेज फाइल होता है जिसके थ्रू हम लोग ये इंस्टॉल करते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं। तो या तो आप सीडी में वो आईएसओ फाइल को राइट करके इंस्टॉल करो या फिर पेन ड्राइव से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो दो ऑप्शन है आपके पास, या तो ऑप्टिकल डिस्क और create a bootable USB flash drive. या तो बूटेबल डिस्क बनाइए या बूटेबल यूएसबी फ्लैश ड्राइव बनाइए। तो ये आपका ये है। और तीसरा ऑप्शन है कि वर्चुअल मशीन सॉफ्टवेयर आप बना के उसको मतलब सिस्टम में ही रख के कोई ड्राइव को वर्चुअल मशीन बना के उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन डाल, जैसे ये आप बूटेबल बना के आप डालोगे, नेक्स्ट बटन जैसे डालो करोगे, मतलब आपका बूट स्क्रीन आएगा, बूट में आप ऑप्शन करोगे कि हमको इस OS operating system install करना है, तो वो ऑप्शन मांगेगा क्या चीज़ से इंस्टॉल करना है, या तो डिस्क ड्राइव से इंस्टॉल करना है या यूएसबी फ्लैश ड्राइव से, मतलब कि लोकेशन मांगेगा आपका ये बूटेबल जो आप डिवाइस बनाए हुए वो क्या चीज़ है, ठीक है। नेक्स्ट बटन डालना है, तो जैसे नेक्स्ट बटन डालोगे तो इस तरह का वो ऑप्शन मांगेगा, ठीक है। विंडोज उसमें सेटअप मांगेगा, पहले आपको लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना होगा किस लैंग्वेज में आप इंस्टॉल करना चाह रहे हो। उसके बाद टाइम एंड करंट फॉर्मेट, तो जब इंडिया का यहाँ के लिए करोगे तो यहाँ का टाइम जोन है कोलकाता न्यू दिल्ली के लिए टाइम जोन इंडिया का सेलेक्ट करना होगा।
कि कीबोर्ड और इनपुट मेथड, जो लास्ट क्लास में आप लोग को कीबोर्ड लेआउट बताया गया था, तो हम लोग जो कीबोर्ड लेआउट यूज कर रहे हैं वो यूएस का कीबोर्ड या यूके का कीबोर्ड यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट कर रहे हो तो हम लोग कीबोर्ड और इनपुट मेथड भी यूएस ही करेंगे, ठीक है। ये तीनों चीज़ सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट बटन क्लिक करना है। क्लियर है?
Yes sir.
Next
Yes sir.
Yes sir.
Next जैसे आएगा तो आपका ये इंस्टॉलेशन स्क्रीन आ जाएगा। सबको दिख रहा है Installation screen? तो यहाँ पे अब देखिए मतलब क्या करना है, देखिए जैसे आप लोग कोई भी मोबाइल में भी सॉफ्टवेयर जैसे इंस्टॉल करते हैं तो क्या होता है, इंस्ट्रक्शन वो देता है कि इसके बाद नेक्स्ट कीजिए या प्रीव्यू कीजिए या प्रीवियस में आप ये सेलेक्ट कीजिए वो सेलेक्ट कीजिए परमिशन कीजिए।
Yes sir.
तो यहाँ भी अब इंस्ट्रक्शन जो जो वो मांगेगा उसको फॉलो करते जाना है। तो अब क्या करना है, हमको इंस्टॉल नाउ करना है, ठीक है। इंस्टॉल now now करेंगे तो आपका इस तरह का आएगा। अगर आपका सिस्टम में पहले से ही इंस्टॉल है आपका सॉफ्टवेयर Operating System, तो आप उसको अपग्रेड कर सकते हैं या फिर उसमें कुछ मिसिंग है रिपेयर कर सकते हैं, कुछ कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिया आपको, which type of installation do you want, मतलब ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये दो ऑप्शन में आपको क्या चीज करना है। तो पहला ऑप्शन क्या दे रहा है, upgrade install window and keep files, setting and application. Windows install करना है लेकिन जो फाइल्स हमारा पहले से है वो रहना चाहिए, ठीक है। दूसरा ऑप्शन दिया है कस्टम इंस्टॉल विंडो ओनली, केवल इंस्टॉल करना विंडो, एडवांस वर्जन है, और ये सारा ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए अपग्रेड इंस्टॉल विंडो करना है हमको नेक्स्ट, तो उसके बाद आपका इंस्टॉलेशन विंडो, जो आप लोग अपने कंप्यूटर में पार्टीशन देखे होंगे, जिसके पास लैपटॉप या कंप्यूटर होगा पहले से, तो डिस्क पार्टीशन जो आपका हार्ड ड्राइव होता है या सेकेंडरी मेमोरी जो है, जो आपका 500 जीबी या 1 टीबी का है, तो उसमें 4-5 ड्राइव बना के रखते हैं लोग, ठीक है। और शुरू में ये बना हुआ नहीं रहता है, जब आप जब लैपटॉप आप खरीदे खरीदो खरीदोगे तो उस टाइम
सर आवाज़ नहीं आ रहा है।
आवाज नहीं
पार्टीशन नहीं रहेगा।
साउंड नहीं आ रही है।
रही है।
साउंड नहीं आ रही है? Okay just a minute.
ठीक है, आ रही है आवाज़ अभी? हेलो,
जी सर।
ओके, ठीक है, माइक ऑफ कर लीजिए आप लोग। तो आपको जब आप कंप्यूटर खरीदेगे तो एक ही पार्टीशन किया हुआ रहता है, जो कि सी ड्राइव रहता है, मतलब इनिशियल जो ड्राइव होता है उसको सी ड्राइव,
बात नहीं करते।
सी ड्राइव हम लोग बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है? तो हम लोग क्या करेंगे, अगर आपके पास मल्टीपल ड्राइव आप बना के रखे हुए हैं तो आपको क्या करना है, जिस ड्राइव में इंस्टॉल करना है उसी ड्राइव में आपको वो सिलेक्ट कर लेना है। तो नेक्स्ट आपका सिलेक्ट, जैसे जो ड्राइव में इंस्टॉल करना है वो सिलेक्ट कर लोगे तो आपका ये इंस्टॉलेशन होने लगेगा। यहाँ क्या लिख रहा है, इंस्टॉलिंग विंडो और स्टेटस। ये स्टेटस मतलब कि आपका क्या चीज़ अभी चल रहा है, करंट में क्या चल रहा है। तो पहला क्या है, टिक जिस पे लगा हुआ है, copy Windows file, getting file ready for installation. ये आपका हंड्रेड एक परसेंट हुआ है, ये हंड्रेड परसेंट होगा। फिर आपका इंस्टॉलिंग फीचर्स होगा, फिर इंस्टॉलिंग अपडेट्स होगा, फिनिशअप होगा। फिनिशअप होने के बाद मतलब ये पांचों स्टेप आपका कंप्लीट होगा। ठीक है, ये जब फिनिश हो जाएगा पांचों स्टेप स्टेप, तब आपका इस तरह का स्क्रीन आएगा सेटिंग। ठीक है, एक्सप्रेस सेटिंग या कस्टमाइज जो करना है, जिस तरह का आपका विंडोज ओवरलुक करना है उस तरह को आपका कर देना है। उसके बाद है साइन इन। साइन इन कीजिएगा, ये माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट जहाँ से आप डाउनलोड किए हैं या ख़रीदे हैं तो वहाँ पे आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड आप अपना क्रिएट कर लीजिए। जैसे माइक्रोसॉफ्ट का क्या होता है, बिंग आपका ये है, या हॉटमेल इसका ईमेल आईडी का होता है, डोमेन नेम है हॉटमेल। तो माइक्रोसॉफ्ट पे अकाउंट बनाना होगा, वहाँ से आपको लॉगिन करना होगा। ये लॉगिन कीजिए, नेक्स्ट नेक्स्ट कीजिए उसके बाद, ठीक है, तो आपके ये आएगा पैरेलल सॉफ्टवेयर या जो भी अगर आप पे पहले से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है, नहीं है इंस्टॉल तो setup this the new PC आपको सेटअप कर देना है, न्यू पीसी नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद ये सब आपका उसके साथ देखिए ओपन ऑन ड्राइव जो है ये क्लाउड स्टोरेज है आपका माइक्रोसॉफ्ट का। ये फ्री में आप अगर एम एस माइक्रोसॉफ्ट का विंडोज आप खरीदते हैं, ये कुछ स्पेस आपको क्लाउड में देगा, जो कि ओपन ड्राइव में क्लाउड में आप सेव कर सकते हैं। जैसे गूगल ड्राइव आप लोग जानते हैं ना, गूगल ड्राइव जो जीमेल का होता है, उसी तरह वन ड्राइव आपका एम एस माइक्रोसॉफ्ट का वन ड्राइव क्लाउड सर्विसेज देता है, वो आप स्टोरेज में आप कर सकते हैं, आप फ़ोटो को अपलोड कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट और पीसी सेटिंग जो भी है इसमें आप सेटिंग कर सकते हैं।
Yes sir. Yes sir. Sir.
तो ये आपका न्यू स्टोरेज इस तरह का दिखेगा। You can get new apps from the store, जो भी जैसे मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं वैसे ही आप यहाँ से भी डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। ये आपका पहला डेस्कटॉप है। जब आपका M S office M S office आपका विंडोज आपका विंडोज़ टेन इंस्टॉल कर लीजिएगा तो आपका ये पहला डेस्कटॉप का व्यू है जिसमें कि आपका रिसाइकल बिन और वेलकम टू द ये माइक्रोसॉफ्ट का आपका ये प्रोग्राम रहेगा। ये आपका ये हो गया तो आपका फाइनल डेस्कटॉप बन गया। क्लियर है? तो कुछ नहीं करना है, बस आपको बूटेबल ड्राइव बनाना है, डिस्क ड्राइव बनाइए या बूटेबल, या तो डिस्क ड्राइव बनाइए या फिर बूटेबल पेन ड्राइव बनाइए। वो पेन ड्राइव डालिएगा, आपका कीबोर्ड का मतलब कीबोर्ड से बूटेबल स्क्रीन लाना होगा, वहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कौन सा ड्राइव में। ये जो आपका ड्राइव है ये ये यहाँ यहाँ तक आएगा। इंस्टॉल now करने के बाद आपको डिस्क ड्राइव जोन सा सी डी ई एफ जो भी लोकेशन पे, जहाँ जिस लोकेशन पे आपको इंस्टॉल करना है वो सिलेक्ट कीजिएगा, बस ये ऑटोमेटिक होते रहेगा। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? कोई डाउट है?
No sir.
No sir.
ठीक है, जब आप लोग कॉलेज में आइएगा तो या आपके घर में पीसी होगा तो आप ट्राई कर सकते हैं वहाँ पे, लेकिन घर के पीसी में ट्राई मत कीजिए आप लोग, क्योंकि अगर बीच में अगर लाइट वाइट कट गया तो हो सकता है आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो करप्ट हो जाएगा, तो फिर खुलेगा नहीं। ठीक है, फिर से फॉर्मेट मार के फिर से करना होगा। तो जब आप लोग कॉलेज आइएगा तो आप लोग को एक पीसी में हम लोग इंस्टॉल करके दिखाएंगे। क्लियर है?
Okay sir.
Okay sir. Yes sir.
ठीक है, ये चीज़ था आपका।